और दुखद घटना है भी। मुझे ही नहीं, शायद एक पूरे भारत को दुख हुआ होगा। मानवता जिसके अंदर है उसे दुख हुआ होगा।
कभी मुलाकात हुई बाबा से?
अरे हर समय मुलाकात ही रहती है। हाँ, हम तो ना तो मर जाते हम, अगर ये चीज़ ना रहती हमारे अंदर तब मर जाते हम।
अब हमें अपने माँ बाप से ही पूजा करने से फुर्सत ना है तो हम बाबा ही क्या कर लेंगे। हम तो ईश्वर को मानते हैं, ईश्वर ने पैदा किया, ईश्वर को मानते हैं।
सत्संगी मानते ना है, वे जबरी जाके धूल फूल मंगाते, मट्टी बखर के बांध लेते, पन्नी में हाथ पाए में लगाते।
Hathras में जो पूरा मामला हुआ और जो एक सौ सोलह लोगों की मौत हुई उसमें ज़्यादातर महिलाएं थीं। जो सबसे विशेष कारण था कि जो बाबा वहाँ पर सत्संग सुना रहे थे नारायण हरि, वो कहाँ पर हैं, बड़ा सवाल है। वो अभी तक पकड़े गए या नहीं पकड़े गए, और नहीं पकड़े गए तो कब तक पकड़े जाएंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है। मगर जब हम उनके गांव में पहुंचे तो हमने देखा कि बाबा ने सत्संग कर करके या फिर जो भी वो काम करते थे उनसे अपना एक बड़ा साम्राज्य खड़ा कर रखा है। और हम इस वक्त वहीं पर खड़े हैं। मेरे पीछे आप बाबा के जो चैरिटेबल ट्रस्ट है या उनका घर है, जो भी कह लीजिए, वो यहीं पर रहते थे। मेन गेट यही है। जब वो आते हैं तब ये गेट खुलता है, जब वो चले जाते हैं तब ये गेट पूरी तरह से बंद हो जाता है। और यहाँ पर किसी का भी आवागमन अलाउ नहीं है, यहाँ से कोई भी आ जा नहीं सकता। मगर जब हम यहाँ पर हैं तो जाहिर है कि बाबा आज यहाँ पर नहीं हैं, उनके गांव वाले हैं। और इस गांव में जो लोग रहते हैं वो बाबा को किस तरह से जानते हैं, क्योंकि बाबा का जो अब एक दूसरा रूप निकल करके सामने आया है, वो सत्संग सुना रहे थे और सत्संग सुनाते वक्त जो भीड़ इकट्ठा हुई, उस भीड़ में जो आबाधाबी, जो भगदड़ मची, वहाँ पर तमाम लोग मारे गए। मगर उसका एक दूसरा पहलू भी शायद हो सकता है या उनके खिलाफ हो सकता है, उनके पक्ष में हो सकता है, वो इनके गांव वाले ही बता सकते हैं। इनके गांव वालों से बात करेंगे और देखेंगे कि बाबा का दूसरा रूप क्या है। साहब, क्या नाम हुआ आपका?
नहीं, ये हमें ये है हमारा एवरन नाम है, एवरन।
आपका भी तो कुछ नाम ही होगा। हाँ, एबरन। आप इसी गांव में रहते हैं?
नहीं, हम गंडों रहते हैं।
अच्छा, चलिए कोई बात नहीं। आपका क्या नाम हुआ माता जी?
मेरा नाम ओमवती है साहब।
जी, ओमवती।
ओमवती।
ओमवती जी, आप इसी गांव में रहती हैं?
हाँ हाँ, यही से।
अच्छा, ये बताइए जो कल हुआ आप उसके बारे में क्या जानती हैं?
भैया जो भी हुआ कल, उसके लिए बहुत दुख हमें और दुखद घटना है भी।
हम्म हम्म
मुझे ही नहीं, शायद एक पूरे भारत को दुख हुआ होगा। मानवता जिसके अंदर है उसे दुख हुआ होगा।
हम्म तो आप पहले ये बता दीजिए कि आप इनके घर से कितना दूरी पर आपका घर है, कितनी दूर रहती हैं आप?
ये सामने घर है और बगल में जो है वो भी अपना ही है।
सामने घर है, ठीक है। हाँ,
हाँ हाँ, मिले हैं साहब।
अच्छा, कभी मिली आप इनसे? अच्छा, तो किस तरह की बातें ये करते थे? क्या लगा आपको कोई गलती हुई है इनसे जो लोगों को इकट्ठा कर लिया, या फिर पूरी व्यवस्था नहीं करी इन लोगों ने, या हमेशा ऐसे ही चलता रहता था?
नहीं, सत्संग तो दो हज़ार एक से चल रहा है और ऐसी घटना कभी नहीं हुई।
जी जी जी
भीड़ इससे ज़्यादा आई है, लाखों की भीड़, दस दस लाख की भीड़ इकट्ठी हुई है, लेकिन ऐसा हादसा कभी नहीं हुआ। लेकिन समझ में नहीं आता क्या हुआ।
इनने खूब भंडार चलाई और किसी की पैसा नहीं लिया।
तो क्या कहते थे सत्संग में, आपको कुछ पता है क्या? लोगों से हमने बात की, जो लोग मरे हैं उनके परिवार वाले दरअसल ये बात कह रहे हैं, ये बाबा कहा करते थे कि भगवान की मूर्तियां अपने घर से हटा दो, पोस्टर हटा दो, इस तरह की बात कहते थे क्या?
कोई सबूत है किसी के पास तो दे दे।
ऐसी बात।
अगर ये शब्द मतलब इन्होंने कहा है कि अपने घर से मूर्तियां हटा दो, किसी की पूजा पाठ मत करो, या और कोई तो कोई सबूत हो अगर उसके पास तो ले आए।
आप लोग डर तो नहीं रहे घर के पास होने की वजह से?
<laughs> डर किसका? कोई किसी से डरता है आजकल? बताएं, डर किस चीज़ का?
अच्छा, अगर डर नहीं है तो मुझे एक बात बता दीजिए कि जाहिर है कि इतने तमाम लोग इनके समर्थक हैं, इतने सारे भक्त हैं, बाबा अचानक से गायब क्यों हो गए?
कहाँ गायब हो गए?
हाँ, कहाँ है बाबा?
कौन कहता है गायब हो गए? अब भाई इतना हमारे पास नंबर तो नहीं है, आप वहाँ खन्ना साहब बैठे होंगे, वहाँ पूछो जाके, उनके पास मतलब सूचना होगी कहाँ है।
जी
आपको मालूम हुई, आपको मालूम गायब हो गए, मुझे नहीं मालूम।
गायब नहीं हुए।
अच्छा, कब तक आएंगे बाबा?
हाँ, यहाँ तो बारह साल तेरह साल हो गए यहाँ नहीं आए हैं, बारह तेरह साल से यहाँ नहीं आए बाहर। अब आपने किसी ने बुला लिया एक महीने के प्रोग्राम प्रभु हमारे यहाँ कर दो, या दस दिन के लिए किसी के पास गुंजाइश है दस दिन सत्संग हमारे यहाँ कर दो, तो ऐसे ऐसे मतलब चले जाते हैं जो भी बुला ले जाता है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ तो बारह तेरह साल से आ ही नहीं रहे हैं।
अच्छा, अब वो तमाम भक्त दरअसल उन बाबा को बुला रहे हैं क्योंकि उनको ज़रूरत है उन बाबा। क्या नाम हुआ आपका?
मैं नहीं बोलूँगा भाई, मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगा।
अच्छा, हाँ,
मैं क्यों नहीं बोलूँगा? आप जो बोल रहे गायब हो गए, आपको मालूम है कहाँ गायब हुए बताओ, आप बताओ।
हम इसलिए कह रहे हैं, आप मेरी बात सुनिए, हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जिसके घर में कोई, जिसकी डेथ हुई, आप पहले मेरी बात पूरी सुनिए, जिसके घर में कोई डेथ हुई है, जिसके घर में किसी का माँ बाप खो गया, जिसके घर में कोई बच्चा खो गया, अब उसको अपने बाबा की ज़रूरत है कि हमारे बाबा आ जाएं मेरे पास और हमारे सर पे हाथ रखें, आशीर्वाद दें, ताकि हम फिर से हम लोग आगे बढ़ें। तो अब मैं ये आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि बाबा कब आएंगे और कब अपने भक्तों से दोबारा मिलेंगे?
मैं आपकी ये बात कह रहा हूँ खाली बस नहीं, मैं आपकी बात बोल रहा हूँ। आप बता रहे गायब हो गए, कहाँ पे गए बाबा? मुझे तो मालूम नहीं है, साहब बताओ, मुझे नहीं मालूम है। आपको मालूम हुई कहाँ गायब हुए हैं? मैं क्या जानता भाई, मैं नहीं जानता कहाँ है क्या नहीं है। आप बता सकते हो कहाँ गायब हुए हैं? मुझे नहीं मालूम है। आप बताओ, मैं बता दूंगा कहाँ गायब हुए हैं। हमने देखा नहीं उनको, ना सत्संग में गए। मैं साहब बताऊँ, मैंने कभी ना देखा, ना गायब हुए कभी तलक।
कभी मिले उनसे?
नहीं नहीं, मैं नहीं मिला।
नहीं मिले। घर के सामने रहते हो, मिले नहीं कभी?
अरे भाई मिले होंगे जब दस साल पंद्रह साल पहले मिले होंगे, हमने कभी देखा ना हो उनको ढंग से।
अच्छा, यहाँ पे कौन रहता है?
जहाँ पे तो सब सब बाहर बाहर रहते हैं, कोई हम हम नहीं रहते हैं, सत्संग वगैरह रहते हैं सब।
अच्छा, आ, क्या नाम हुआ अम्मा आपका?
मीना।
मीना जी, ये बाबा का परिवार कहाँ है?
बाबा की परिवार भीतर है, अंदर में यही है सब परिवार, पूरा परिवार ही बिना की। अच्छा ये हमें ही सब जन है भैया, हैं।
तो कुछ बताइए बाबा सत्संग में क्या बताते हैं आप लोगों को, क्या बात करते हैं, कुछ अच्छी बातें बताते होंगे। तो इस हम इसलिए आपसे पूछ रहे हैं क्योंकि अभी कल जो घटना हुई है ना, दरअसल उससे बहुत लोग परेशान हैं। अब अब बाबा हो सकता है कुछ दिन तक सत्संग ना सुना पाएँ क्योंकि भाई इन सब चीज़ों में आबाधाबी बनी रहे। तो अब उनकी अगर कुछ अच्छी बातें अगर आप बता देंगी तो लोगों के बीच पहुंच जाएगी, तो लोगों को यकीन हो जाएगा कि बाबा अभी आपसे पे साथ हैं, अभी वो कहीं गए नहीं हैं। कुछ बातें उनकी बता दीजिए आप।
हाँ तो ऐसी बात है, बाबा सत्संग में बैठे थे, कभी गलत सलत तो बात करो ना भी नहीं, बहुत ज्ञानधनी बात करते और सब लोग में हम लोगों ने सुनते हैं। हम लोगों गांव की कछु मानते हो, कछु लोग नहीं मानते हैं और हम लोगों बहुत मानते हैं, आते जाते भैया। इतनी तो जानकर हमें है, तुम्हें बता मैं।
चलिए कोई बात नहीं।
हाँ
क्या नाम हुआ आपका? अरे बता दीजिए।
हाँ ये तो बाहर के ही है।
हाँ? चलिए अच्छा, एक चीज़ और आप लोगों से पूछे, आप लोग सत्संग बाबा को सुनती थी और सत्संग इसलिए सुना जाता है या किसी बाबा के पास जाया जाता है ताकि कोई दुख तकलीफ घर में हो, बच्चा परेशान हो, माँ बाप परेशान हो, है ना, या कोई दिक्कत हो घर में, तो वो चीज़ें पूरी हो जाएं, है ना।
हाँ पूरी हो पूरी हो जाती है।
कुछ बताइए।
हम लोगों बहुत ही दुखी रहे, बिना की कृपा से बहुत अच्छी खा रही, अच्छी घर मकानों बनाई हम लोगों है तो है उन्हीं की कृपा है इतनी। और खूब हम लोगों अच्छी तरह से रह रहे, बाल बच्चा लेके रह रहे, कोई परेशान नहीं है। है
क्या कैसे आपके घर में कितने लोग हैं, क्या कौन क्या करता है?
हमारे घर में छः लोग हैं, छः लोग घर से ख़त्म हो गए है। हम रविद्वार आए और देखो बिना बिना की कोई जाना है, जब बिना हमें हेल्प करो, जब पैसा टाका दे हुआ है सो ना आए, बिना की जो कृपा भैया हमने करो सो हमें कृपा हमें मिली अपनों मेहनत से,
आप लोगों ने मेहनत करी है तब जाकर करी है ना,
तब जाके हमें भैया रोटी मिली, खूब दानत मिली।
मतलब मेहनत करने के बाद बाबा की भी कृपा हो जाती है।
हाँ कृपा हो जाती।
तो और तमाम लोग हमारे साथ होंगे। क्या नाम हुआ सर आपका?
क्षमा बुद्धिदास।
क्षमा जी। क्षमा जी, कल जो घटना हुई बड़ी पीड़ादायक है, बड़ी दुखदायक है। अब दरअसल जो लोग जिनकी डेथ हुई, जो लोग मरे हैं, अब वो लोग चाह रहे हैं कि हमारे बाबा फिर से वापस आएं, सर पे हाथ रखें, आशीर्वाद दें। क्या लगता है आपको बाबा कब तक लौटेंगे?
वे कहाँ जाएंगे दुनिया में, उनको तो वैसे तैयार हैं दुनिया में।
अच्छा, कहाँ है आपका घर यहाँ पे गाँव में?
थोड़ी दूर है, मड़ी है मेरी।
अच्छा, कभी आपकी बाबा से मुलाकात हुई?
हाँ हाँ,
क्या मतलब कभी कुछ लगा, क्या लगा कि बाबा कैसा सत्संग सुनाते हैं, आपके गांव के हैं, एक इतने बड़े बाबा हो गए।
ये मैं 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 पहले महात्मा था, पहले महात्मा था।
जी जी।
इनकी जो वाणी है मेरे कान में आई थी।
हम्म।
इनका सत्य का साथ चला था चंदोसी में।
अच्छा।
तो मेरे से कहा कि आप मेरे पास आ जाओ, तो मैंने आ जाएंगे।
हम्म हम्म
तो बोले आप आपको रूप स्वरूप कैसे हुआ?
हम्म
मेरे मेरे रूप स्वरूप मेरे क्या कहते जटा जूट खड़ी है।
अच्छा।
ठीक है मेरे पास आ जाओ, जटा जूट उतरवाओ, मुंडन कराओ और आ जाओ मेरे पास।
हम्म हम्म
मेरे महात्मा को रूप मैंने उतार दिया।
हम्म
और उतारने के बाद इनके जो सानिध्य चल रहा हो, जहाँ इनको दरबार लग रहा हो, वहाँ पहुँच गए हम।
हम्म
फिर इन्होंने हमको गले लगाया और हमारे एक मुक्का मारो कमर में।
हम्म अच्छा।
हाँ जी। फिर हमसे जो सत्य के साथ कुछ सुनना था वो सुना।
हम्म क्या सुना है आपने?
तब तब से है, भजन सुनाया था।
कोई भजन सुना दी जो बाबा को आपने सुनाया था?
आए हैं नारायण साकार हरि ईश्वर का प्यार लेके, तुम भक्तों नहीं रहना भक्तों, तुम भक्तों नहीं रहना, हरि से प्रेम करके आए हैं नारायण साकार हरि ईश्वर का प्यार लेके। अब यही बस।
ये सुनाया था। तो अब मुलाकात होती है, जब तब मुलाकात हुई थी, आप महात्मा को त्याग दिया आपने, उसके बाद कभी मुलाकात हुई बाबा से?
अरे हर समय मुलाकात ही रहती है।
हाँ जी।
हाँ, हम तो ना तो मर जाते हम, अगर ये चीज़ ना रहती हमारे अंदर तब मर जाते हम।
अच्छा, तो यहाँ सत्संग जब हो रहा था तब आप गए थे सुनने?
हाँ हाँ गए थे।
अच्छा, क्या हुआ था उस दिन?
तो हम तो क्या कहते हैं, जहाँ बैठे थे वहाँ से आ, आ, अलग से निकले चले आ रहे और स्टेशन तक पैदल आए हम।
हम्म हम्म
तो स्टेशन पे आके सुन रहे हैं कि क्या कहते हैं ऐसे कांड हो गया और हमें कुछ नहीं मालूम।
हम्म अच्छा, चलिए कोई बात नहीं, बहुत शुक्रिया आपका बात करने के लिए। क्या नाम हुआ चाचा आपका?
मेरा नाम चंद्रपाल है।
चंद्रपाल जी। चंद्रपाल जी, आप भी इसी गांव में रहते हैं?
ना ना इस गाँव में रहता अच्छा कम
फिर? अच्छा, आप दूर गांव में रहते हैं, लेकिन बाबा की कृपा तो बड़ी दूर तक है।
सब बाबा की कृपा है और कहा है।
बाबा कृपा है। तो बाबा का सत्संग सुनते होंगे, क्या लगता है क्या सिखाते हैं बाबा, क्या सिखा मतलब क्या उसे जी।
हाँ, हम तो भाई आवाज़ सुनते रहते हैं। हम जहाँ आश्रम बनाए आते बेकार झूठ बोले के आए या ना आए, हम तो आवाज़ अपने गाँव में सुनते रहते हैं माइक की।
हम्म
बाबा आए गुरु वचन देते रहते है, अपनी वाणी सुनते रहते हैं उनकी।
हम्म
अब हमें अपने माँ बाप से ही पूजा करने से फुर्सत ना आए तो हम बाबा ही क्या कर लेंगे।
हम्म
हमारा कहना मतलब जो है, पहले सत्संग अपने घर को करो, बा के बाद बाहर करो।
बिल्कुल। हम्म
तो हमें खेती से टाइम ही ना आए तो भैया हम तो अपन गांव में ही सुनते रहते हैं उनको प्रवचन और बस समझ रहता है अपन परे परे, इतनी तो हम जानते हैं।
तो बहुत ज़रूरी बात आपने कही है कि माँ बाप की सेवा करो, उसके बाद फिर बाबा वगैरह, है ना?
हाँ, बाकी बात कहीं करो, पूजा काऊ की करो अच्छी है
हाँ हाँ। अच्छा, एक चीज़ पूछनी है कि जब अक्सर ऐसा होता है कि हम देखते हैं हमारे देश में जो बड़े-बड़े बाबा हुए हैं, जैसे आपके गांव से इतने बड़े बाबा निकले, तो हम देखते हैं कि ये लोग लोगों की मदद भी बड़ी करते हैं, जो परेशान हैं, कुछ दिक्कत आ रही। क्या कभी ऐसा हुआ है कि आप लोगों को किसी मदद की ज़रूरत पड़ी हो, आप यहाँ पर आए हों, आपकी मदद की गई हो या नहीं की गई हो, कभी ऐसा हुआ?
ना भैया। हम तो कभी आए ना आए मदद के लिए और ना हमने कोई मदद मांगी बेकार तुम्हें बताएं।
हम्म हम्म
अब जो लोग आते हैं अब उन्हें मालूम वही मदद मांगी है तो क्या परेशानी दूर हटी है, कितना फ़ायदा पाएँ, अब वे ही लोग जान सकते हैं।
हम्म
अब हम बेकार आपसे कहें तो हमें तो कोई पता नहीं, हमने आज दिन तक काऊ मदद न मांगी है सिवाय ईश्वर के अलावा।
हम्म।
हम तो एक जान पैदा करो उसी की मदद मांगता है, चाहे वो अभ्याल हमें मार डाले, चाहे हमारी ज़िंदगी छः महीने ही है तो छः महीने बाद मार दे। हम तो ईश्वर को मानते हैं, ईश्वर ने पैदा किया, ईश्वर को मानते हैं हम।
कल जो हुआ उसके बारे में आप क्या कहेंगे? कल जो घटना हुई वो इस वजह से नहीं मैं पूछ रहा हूँ आपसे कि बाबा ने सत्संग सुनाया, भीड़ अचानक भाग पड़ी, ये हुआ वो हुआ, लेकिन देखा आपने कि जो महिलाएं थीं वो गईं, वो उन्होंने कहा कि जो बाबा के पैर की धूल है हम वो ले लें। कितना सही लगता है आपको कि भगवान को छोड़ करके एक बाबा के पैर की धूल लेने के लिए दौड़ पड़ी?
अब अब ये तो भाई भाई महिला जान सकती हैं क्या लो तुम मिलता है उनसे। अब हम तो जब गए ना आए, कभी लई ना आए तो हमें क्या मालूम क्या मिलता है। अब जो लोग जाते हैं उन्हें तो पता होगी कि हमें क्या फ़ायदा मिलो है। हमने एक बात आपसे कह दी कि हम अपने घर पर पर सत्संग सुनते रहते हैं, बस हमें ना लेना ना देना कुछ भी नहीं है। हाँ।
बहुत बढ़िया। अच्छा, एक आप जो कह रही जरा खुद बहुत सारी महिलाएं थी वहाँ पे और वो उन्होंने कहा कि बाबा के पैर की धूल लेने के लिए दौड़ी और उसके बाद गड्ढे में गिर गई और सब बहुत सारी महिलाएं दब गईं। अब आप ये बताइए, एक बाबा के पैर की धूल लेने की क्या जरूरत पड़ गई? आप भगवान को पूजिए।
प्रभु ने थोड़ी नहीं बताते जे तुम हमारी पैर की धूल ले। हम्म जे सत्संगी मानते ना आए, वे जबरी जाके धूल फूल मांगाते, मट्टी बखर के बांध लेते, मैंने पन्नी में हाथ पाए में लगाते, पेट में सीना में लगाते, उस उनको भाला होते तभी तो जे ले जाते, जल भर के ले जाते। जल के उतार फिर प्रभु ने बहुत नमाई करते तो वे लोग मानते ना है, जलो भर के ले जाते। उनकी जब भालो होते तभी तो ले जा रही है, इसलिए।
ठीक है, और कुछ लोगों की बात करने के लिए आप अभी आए हैं? अच्छा, आप यहीं के हैं, इसी गांव के हैं। क्या नाम है आपका?
हमारा नाम है जगजीवन राम।
जगजीवन राम। जगजीवन राम, आपका घर कहाँ है जी?
हमारा घर ये है, आश्रम के सामने ही है।
अच्छा, तो आप कभी इनके बाबा का जो चैरिटेबल ट्रस्ट है ये, कभी इसके अंदर गए हैं?
हाँ गए हैं।
कैसा बना है जरा अंदर के बारे में कुछ बताइए।
ये कमरे कमरे वगैरह बने हुए हैं उसमें, और कोई खास चीज़ नहीं है।
हाँ, अच्छा,
हाँ, तस्वीरें वगैरह लगी हुई हैं और कमरे बने हुए हैं।
हाँ, किसकी तस्वीरें लगी हुई हैं?
प्रभु की लगी है नहीं, बाबा जी की।
अच्छा, तो बाबा की तस्वीरें लगी हुई हैं।
हम्म।
आप ये बताइए कि बाबा का कभी सत्संग सुना हो, आपके घर के पास हो, क्या सुनाते हैं, क्या बताते हैं सत्संग बारे में कुछ बताइए।
हम तो पास में ही है तो हमेशा ही सुनते रहते हैं। जो सत्य वचन जो बोलते हैं वो सुनते रहते हैं परे परे घर पे, और अंदर भी जाते हैं।
अच्छा, तो ये बताइए कि जो कल हुआ है, अब बात यह है कि जो कल हुआ, जिनकी जिन लोगों की मौत हुई, अब वो लोग चाह रहे हैं कि हमारे साथ ऐसा हो गया, मगर हमारे बाबा आए वापस, हमें आशीर्वाद दें, हमें थोड़ा सा आगे बढ़ने में मदद करें, मगर बाबा आ नहीं रहे हैं।
हम्म।
बाबा कहाँ चले गए?
अब बाबा तो मान लो वहाँ से गए, अब हम यहाँ आए तो हमें उनके बारे में तो जान नॉलेज नहीं है कि वो वहाँ से कहाँ गए कहाँ नहीं गए।
हम्म हम्म हम्म
हम घर पे, हमें घर क्या मालूम है। अब भाई वो ख़त्म हो गए, उनका वो शोक मनाते हैं, मान लो बहुत बुरा हुआ।
हम्म।
अब उनके बारे में जब वहाँ से चले गए तो भाई उनके बारे में जानकारी नहीं है कि कहाँ गए हैं।
अच्छा, एक आप इस गांव के, इसलिए आपसे बात पूछ रहा हूँ। अभी हम हमने लोगों से बात की, आपको ये नहीं बताएंगे किसने हमें बताया है ना, आप लोगों में वरना क्या हो जाए, है ना।
ना मत बताइए आप।
लेकिन हमने जब उनके घर परिवार के बारे में पूछा तो सबने कहा कि उनका जो परिवार है इनसे अलग रहता है। क्या ऐसी बात है?
हाँ, अगल अगल रहता वो जब से ये बाबा श्री ने अपना मतलब सत्संग शुरू किया है तभी से उन्होंने कह दिया कि हम नहीं किसी के और नहीं कोई हमारा।
क्यों क्यों अलग रहता है? अच्छा,
तब से वो अपने अगल रहते हैं,
मतलब घर परिवार त्याग दिया।
त्याग दिया। सगी माँ ख़त्म हो गई फिर भी नहीं आए, उन्हें किसी से मतलब ही नहीं था।
अच्छा अच्छा, तो कहाँ पर इनका परिवार, कौन कौन है इनके परिवार में बताएंगे?
परिवार में एक छोटे भाई हैं और एक मझली भाभी हैं इनकी दूसरे नंबर की, यही दो लोग बचे और बच्चे हैं उनके। तो एक जना मझले वाले जो है आगे रहते हैं, गेट है वो गेट के पास में रहते हैं।
अच्छा, इनके क्योंकि बहुत पुराने लोग हैं, आप लोग इसी गांव के हैं, सब लोग यहीं के तो जानते होंगे।
और बड़े
इनके जरा दादा परदादा के बारे में थोड़ा सा अगर बता पाएँ तो आप।
नहीं सही थे अपने हिसाब किताब के, जो है आप खेती वगैरह करते थे, कोई और वैसी कोई बात नहीं थी।
तो कुछ ऐसा तो नहीं कि भाई ज़मीन वमीन के विवाद को लेकर अलग हो गए हों?
नहीं नहीं, वो तो भाई भाई का बंटवारा हर किसी का होता है, तो उनके पिताजी का भी हुआ होगा, उनके बाबा का भी हुआ होगा, तो वो तो हर भाई हमारा आपका होता है भैया, वो तो सबका ही होता है।
क्या नाम होता था इनके पिता का?
इनके पिता का नाम था श्री नन्हे सिंह।
नन्हे सिंह। और इनके बाबा का नाम क्या होता था?
बाबा का नाम जानना नहीं चाहिए, ये बाबा तो हमने देखे थे, वो बाबा नहीं देखे।
हाँ, अच्छा,
हाँ।
चलिए, ये गांव के लोग हैं, नारायण साकार हरि बाबा जो हैं, जो अपने आप को भोले कहते हैं, इनके गांव के लोग थे। और इनका बहुत लोगों का कहना है कि बाबा की कृपा ही हमारे ऊपर बनी हुई है, जिसकी वजह से हम लोग अपना जीवन यापन कर पा रहे हैं। बहुत लोग दबी ज़ुबान में बहुत कुछ कहना चाह रहे हैं मगर कह नहीं रहे हैं, और बहुत लोग कुछ थोड़ा सा साफ धुंधली धुंधली तस्वीर दिखाई पड़ रही है मगर वो कह पा रहे हैं। हालांकि कोई भी हो, बाबा की कृपा बनी हो, मगर कल की जो घटना थी उसको लेकर के सबके अंदर नाराज़गी है और सब लोग चाहते हैं कि जो मरे हैं लोग, जिनकी मौत हुई है या जो लोग घायल हुए हैं वो जल्दी से जल्दी ठीक हों, और जिनकी मृत्यु हुई है उनके परिवार वालों को लोग संवेदनाएं देखने के लिए तैयार हैं। मगर सवाल ये है कि अब जिस बाबा को पूजने के लिए, जिस बाबा का सत्संग सुनने के लिए ये सारे लोग गए थे, अब जो लोग ये लोग परेशान हैं, क्या ये बाबा उनके पास आएंगे उनको सांत्वना देने, दिलासा देने के लिए कि नहीं अभी भी हम आपके साथ हैं? क्योंकि जब हम लोगों से पूछ रहे हैं कि बाबा कहाँ चले गए, तो शायद लोगों की थोड़ी बहुत भावनाएं आहत हो रही हैं। लोग कह रहे हैं कि नहीं बाबा तो सबके हैं, बाबा कहीं नहीं गए, आप बताइए बाबा कहाँ चले गए। अब इसको या तो एक हिसाब से कहा जाता है कि जब कोई पॉलिटिशियन होता है या कोई बड़ा बाबा होता है तो जो आसपास के लोग होते हैं तो थोड़ा बहुत जो होता है वो डर का माहौल होता ही है, मगर इस बात को लोग मानने को तैयार नहीं हैं। ज़रूरी है, अच्छा भी है अगर डर ना हो, अगर खुल करके लोग बात कर रहे हों तो वो भी अच्छी बात है, मगर उम्मीद की जा सकती है कि बाबा जल्द इन लोगों से मिलेंगे और क्यों वो घटना हुई उसका भी जवाब देंगे। अ, बाबा के चैरिटेबल ट्रस्ट के बाहर से रविशंकर के साथ गोविंद मंडल।